हलो एन वेलकम टू स्पोर्ट्स फैक्ट मैं हूँ श्रद्धा पांडे विराट कोहली का खराप रदर्शन लगातार जारी है IPL 2022 के 39th मैच में राजस्थान के खिलाफ एक बार फिर विराट कोहली का बल्ला नहीं चला लेकिन मैच में उनकी एनरजी जो है कमाल की रही विराट अपनी बैटिंग से तो कॉंट्रिब्यूशन नहीं दे पा रहे हैं लेकिन आपको बता दे कि अपने एक्सपीरियंस का विराट जो है बहुत अच्छे से यूज कर रहे हैं जिसका नजारा मैच में देखने को मिला दरसल राजस्थान की पारी के दौरा नमबर तीन पर आर अश्विन बल्लेवाजी करने आये थे वो तेजी से रन बना रहे थे चोथे ओवर में अश्विन ने सिराच को लगातार दो गेंदों में दो चोके लगाए इसके बाद उन्होंने अगली गेंद चोथे स्टम पर धीमी गती से डाली ओबर की आखरी गेंद पर विराच कोहली ने सिराच से कहा भाई से बाउंसर मार की आउट होगा सिराज ने विराट की बात मानी और आखरी गेंद पर अश्विन को ओफ स्टम से बाहर शांदार बाउंसर बॉल डाली पट्की हुई गेंद पर अश्विन पुल करना चाहते थे गेंद ने बल्ले का उपरी भाग लगा लिया और सिराज ने अपनी ही गेंद पर एक शांदार कैच जो है लपक लिया जब अश्विन वापस पवेलियन जा रहे थे तो कमेंटरी कर रहे हर्बजन सिंग ने भी कोहली के इस फैसले को लेकर उनकी खूब जमकर तारीफ करी मैच में कोहली ने बोल्ट का शांदार कैच भी पकड़ा था आपको ये भी बता देतें कि RCB के पूर्व कप्तान को प्रसिद कृष्णा ने आउट किया था और उनका कैच बैकवर्ट पॉइंट पर रियान पराग ने पकड़ा था विराट 10 के इंदों में 9 रन बनाकर पवेलियन लॉट गए पिछली 5 पारियों में विराट के बल्ले से सिर्फ 22 रन ही निकले IPL की बात करे तो पिछले 6 सीजन्स में एक भी बार जो है 500 रन विराट नहीं बना पाए विराट ने competitive cricket में पिछले 102 मैचेज में शतक नहीं लगाए हैं कोहली का आखरी शतक 23 नवंबर 2019 को बांगलादेश के खिलाफ टेस्ट मैच में आया था उसके बाद से ही वो international cricket में 73 इनिंग्स बिना शतक के खेल चुके हैं अगर बात करते हैं विराट की तो आपको बता देते हैं विराट जो है अभी खराब form से बहुत ही जादा जूज रहे हैं लेकिन अगर आप फाफ की बात करेंगे तो फाफ कप्तान है अभी के कप्तान है फाफ ने विराट पे बहुत ज़दा भरोसा दिखाया है उन्होंने कहा है कि विराट को जो है अभी confidence की बहुत जादा जरूरत है अभी वो जो है pressure में खेल रहे हैं लेकिन हमें उमीद है कि विराट जो है bounce back करेंगे और जरूर करेंगे अब देखना यह होगा कि अगला जो match खेलेंगे विराट कोली उसमें क्या विराट कोली bounce back कर पाते हैं या नहीं हलेकि हम fans की उमीद है कि विराट जो है विराट को जाना जाता है जिस तरीके से उन्होंने 70 centuries अब तक लगाई हुई है विराट ने तो विराट को जो है एक हम strong बल्लेवाज एक मजबूत बल्लेवाज की तरह जानते हैं लेकिन उनका जो बल्ला है अभी खामोश लग रहा है IPL 2022 में उनका बल्ला बहुत ही जादा खामोश लग रहा है लेकिन उमीद है यही है कि अगला जो match है अगला जो match है RCB का उसमें विराट जो है अपना विराट रूप दिखाएंगे अटलीस हम उमीद यही करेंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आती हो तो इस वीडियो को like कीजिए हमें comments करके बताईए कि आपको जो विराट का involvement था कल पिछ पर जो विराट का involvement दिखा वो अच्छा